हेलो बच्चों, welcome to science coaching centre. आज हम बात करेंगे क्लास एट्थ science में लाइट चैप्टर के क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के बारे में। बेटा ये कि एक्टिविटी बेस्ड चैप्टर है। इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Describe an activity to show that the incidence ray, the reflected ray and normal at the point of incidence lie in the same plane. चलिए बेटा, एक एक्टिविटी एक्टिविटी है जिससे मुझे ये बताना है कि हमें इंसिडेंस रे, रिफ्लेक्टेड रे और जो नॉर्मल है, क्या वो सेम प्लेन पर लाई करते हैं या नहीं। बेटा ये एक्टिविटी आप भी घर पे कर सकते हो, बिल्कुल इजी एक्टिविटी है ये। इस एक्टिविटी में क्या करना है, देखिए जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे होंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आपने एक पीस ऑफ पेपर लेना है और उसके पीछे एक टॉर्च लेनी है। तो पीस ऑफ पेपर में बेटा आपको होल कर देना है। उस होल से जब लाइट पास होएगी सामने स्क्रीन पर, या आप स्क्रीन देख रहे हो या पर्टिकल पर्टिकुलर पॉइंट पर, ये आपका बेटा पॉइंट है। तो जब इस पॉइंट पर लाइट रिफ्लेक्ट करेगी, टकराएगी, तो जो उसकी इमेज होगी बेटा यहाँ पर बनेगी। मतलब किसी भी सर्टेन डायरेक्शन में बन सकती है, ये डिपेंड करता है पोजीशन ऑफ इंसिडेंस लाइट। ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ से सबसे पहले बात मुझे ये क्लियर पता लग गई कि जो लाइट है वो क्या कर रही है, रिफ्लेक्ट होके अपनी डायरेक्शन से चेंज हो रही है और वो अपनी जो इमेज है वो अलग बना रही है। क्लियर। दूसरी बात मुझे यहाँ पर अगर मैं उस लाइट में यहाँ पर नॉर्मल ड्रॉ कर देता हूँ बेटा, तो यहाँ से मुझको उसकी एक बात पता लग जाती है कि नॉर्मल हो, इंसिडेंस रे हो चाहे रिफ्लेक्टेड रे हो, वो एक ही पॉइंट पर क्या करेंगे, लाई करेंगे। तो बेटे एक्टिविटी ज़रूर करके देखना। साथ ही मैं इसी एक्टिविटी को अब मैं हिंदी में बताने वाला हूँ, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया है कि हर जो क्वेश्चन होगा हमारा एट्थ क्लास का science में इंग्लिश में भी बताया जाएगा, हिंदी में भी बताया जाएगा। चलिए बेटा मैं अब आपको हिंदी में बताता हूँ कैसे है ये। चलिए बेटा अब इस क्वेश्चन को हम हिंदी में पढ़ते हैं। यह दर्शाने के लिए कि अपतित किरण और परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही एक ही तल में होते हैं, इस चीज़ को हमने बताना है। बेटा क्या लेना है हमने, एक कागज़ की शीट लेनी है जो कि हमें मेज पर रखनी है, और इस शीट में हमने क्या करना है, बीच में एक सीधा रेखा पेंसिल और मापी की सहायता से खींचे, फिर उस सीधी रेखा पर शीशा खड़ा करें। इसके पश्चात एक टॉर्च की सहायता से शीशे पर प्रकाश डालें और अपतित किरण, प्रतिबिंब और परिवर्तित किरण तीनों एक ही तल में होते हैं। मतलब ये क्या लेना है, एक पीस लेना है आपको यहाँ पर आ, शीट का, और एक मिरर ले लेना है बेटा। जब लाइट इस शीट से आएगी और इस मिरर पर टकराएगी तो ये आ, पतित होके परिवर्तित होके एक दूसरी जगह पर अपनी इमेज को बनाएगी। तो मुझे पता लगा कि एक पॉइंट ऐसा है जहाँ पर ये अपतित किरण, परिवर्तित किरण तथा अपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही तलमर तल पे होते हैं। तो बेटा इसको अच्छे तरीके से करो क्वेश्चन को।
नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे।